उज्जैन में पंडित प्रदीप मिश्रा के खिलाफ थाने में शिकायत, tulsidas जी को गंवार बताने पर आपत्ति। निरंजनी अखाड़े के महामंडलेश्वर बोले, भावनाओं को ठेस पहुंची। कथावाचक पंडित प्रदीप के खिलाफ मंगलवार को उज्जैन के जीवाजीगंज थाने में शिकायत की गई है। निरंजनी अखाड़े के महामंडलेश्वर और मौनी तीर्थ के पीठाधीश्वर सुमनानंद गिरी महाराज ने tulsidas जी को गंवार बताने पर आपत्ति जताई है। उन्होंने कहा कि प्रदीप मिश्रा के बयान से धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची है। उन्होंने मिश्रा के खिलाफ केस दर्ज करने की मांग की है। उन्होंने एसपी प्रदीप शर्मा और कलेक्टर नीरज सिंह से भी इस मामले की शिकायत की है। करीब एक हफ्ते पहले पंडित प्रदीप मिश्रा का वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया था। इसमें वह कहते सुने जा रहे थे कि हमको कुछ नहीं आता, हम tulsidas जी की तरह गंवार हैं। हालांकि ये साफ नहीं हो पाया कि यह वीडियो कब और कहां का है। पीठाधीश्वर बोले, प्रदीप मिश्रा के बयान से व्यथित हूं। उज्जैन में श्री मौन तीर्थ पीठ के पीठाधीश्वर स्वामी डॉ सुमनानंद गिरी महाराज ने थाने, कलेक्टर और एसपी को दिए आवेदन में लिखा, कुबेरेश्वर धाम के कथावाचक पंडित प्रदीप मिश्रा ने बयान के माध्यम से श्री रामचरितमानस के रचयिता गोस्वामी tulsidas को गंवार कहा है। मिश्रा जी खुद को गंवार माने तो ठीक है, लेकिन महान संत tulsidas जी से अपनी तुलना करना उन्हें शोभा नहीं देता। गोस्वामी tulsidas जी मेरे परम आराध्य हैं। प्रदीप मिश्रा जी ने वैचारिक आस्था की हत्या की है। इससे मैं अत्यंत व्यथित और अवसाद में हूं। इससे मेरी नितांत निजी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची है। अगर कानूनी कार्रवाई नहीं की जाती है तो कोर्ट की शरण लेनी पड़ेगी। जीवाजीगंज थाने के सब इंस्पेक्टर डीएस रावत ने कहा कि शिकायती आवेदन मिला है, इस मामले में जांच के बाद उचित कार्रवाई की जाएगी। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले राधा रानी पर बयान देकर प्रदीप मिश्रा विवादों में आए थे। कथावाचक ने कहा था कि राधा जी के पति का नाम अनय घोष, उनकी सास का नाम जटिला और ननद का नाम कुटिला था। राधा जी की शादी छाता में हुई थी। राधा जी बरसाना की नहीं बल्कि रावल की रहने वाली थीं। बरसाना में तो राधा जी के पति की कचहरी थी, जहां वह साल भर में एक बार आती थीं। आइए जानते हैं क्या है यह पूरा मामला। हम तो tulsidas की तरह गंवार। पंडित प्रदीप मिश्रा के फिर बिगड़े बोल। राधा रानी के बाद अब रामायण हनुमान चालीसा के रचयिता को लेकर दिया विवादित बयान। प्रख्यात कथावाचक pandit pradeep mishra राधा रानी के बारे में विवादित टिप्पणी करने के बाद मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। यह मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि उन्होंने tulsidas के बारे में टिप्पणी करके विवाद को और हवा दे दी। उन्होंने tulsidas को गंवार बताया। इस बयान ने एक बार फिर संत समुदाय में गुस्सा भड़का दिया है।
जानकारी के लिए आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के कुबेरेश्वर धाम से ताल्लुक रखने वाले pandit pradeep mishra एक प्रसिद्ध कथावाचक हैं। हालांकि हाल ही में वे अपने विवादित बयानों के कारण चर्चा में हैं। शुरुआत में वे राधा रानी के बारे में अपनी विवादित टिप्पणी के कारण सुर्खियों में आए थे। अभी वह विवाद सुलझ ही रहा था कि सोशल मीडिया पर एक नया वीडियो सामने आया, जिसमें उन्होंने गोस्वामी tulsidas के लिए गंवार शब्द का इस्तेमाल किया। वायरल वीडियो में pandit pradeep mishra कहते सुनाई दे रहे हैं, हमें कुछ नहीं आता, हम tulsidas जी की तरह पूरी तरह गंवार हैं। इस टिप्पणी के बाद संत समुदाय में काफी नाराजगी है। मथुरा में धर्म रक्षा संघ के अध्यक्ष सौरभ गौड़ ने विवाद पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि pandit pradeep mishra की बुद्धि क्षीण हो गई है। उन्होंने उल्लेख किया कि मिश्रा को वर्तमान में सभी ब्रजवासियों और सनातनियों की आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। गौड़ ने गोस्वामी tulsidas, जिन्होंने रामचरितमानस और हनुमान चालीसा जैसे प्रतिष्ठित ग्रंथों की रचना की, को अशिक्षित कहने के औचित्य पर सवाल उठाया। बता दें कि संत tulsidas पंडित और संत समाज के लिए पूजनीय हैं। वे हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ रामचरितमानस के रचयिता हैं। ऐसे में कथावाचक द्वारा उनके बारे में इस तरह की टिप्पणी करना संत समाज को नागवार गुजरा। इसलिए मथुरा के धर्म रक्षा संघ के अध्यक्ष सौरभ गौड़ ने पंडित मिश्रा के बयान को अस्वीकार्य बताया। उन्होंने कहा है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, पंडित महोदय की बुद्धि लगता है भ्रष्ट हो गई है, इसलिए वह ऐसे बयान दे रहे हैं। ब्रजवासी और सनातन धर्म के लोग उनके विरोध में एकजुट हो गए हैं। सनातन धर्म से जुड़े महान ग्रंथ लिखने वाले संत tulsidas के बारे में ऐसी बात करना शर्मसार करने वाला है। उनके कारण ही संत समाज आज इतना समृद्ध है। बता दें कि मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के कुबेरेश्वर धाम के pandit pradeep mishra बीते दिनों राधा रानी पर विवादित बयान देकर सुर्खियों में आए थे। उन्होंने कथावाचन के दौरान राधा रानी के ससुराल और उनके जन्म स्थान को लेकर विवादित बातें कही थीं। इस बयान के बाद खूब बवाल मचा और मथुरा ब्रजवासियों ने उनके बहिष्कार की मांग की। इतना ही नहीं, पुलिस को शिकायत देकर FIR दर्ज करने की मांग भी की। संत प्रेमानंद महाराज ने भी उनके बयान की निंदा करते हुए तल्ख टिप्पणी कर दी थी। मामला बढ़ता देखकर पंडित मिश्रा को स्पष्टीकरण देना पड़ा। मंत्री कैलाश विजयवर्गीय को बीच में आकर संत प्रेमानंद और pandit pradeep mishra के बीच बात करानी पड़ी। pandit pradeep mishra बोले, प्रेमानंद जी एक फोन कर देते तो मैं चरणों में गिर जाता, लेकिन अब जिसको प्रमाण चाहिए वो कुबेरेश्वर धाम खुला पड़ा है, आ जाएं, वहां से प्रमाण लेकर जाओ। बात है राधा रानी की तो वो तो मेरी मां है, pandit pradeep mishra बोले, इक्यावन परिक्रमा मैंने राधा रानी की करी है, माफी की बात करते हो, भोले भाले ब्रज में रहने वाले इतने भोले हैं। भगवान कृष्ण के समय पर गायों को भी भ्रमित किया था, कई ऐसे हैं जो इन भोले भाले ब्रजवासियों को भ्रमित कर रहे हैं, क्योंकि ब्रजवासी भोला होता है, सीधा होता है। इन ब्रजवासियों के बीच में कुछ लोग ऐसे घुस गए हैं, वे इनके सीधेपन राधा रानी प्रसंग पर कथावाचक pandit pradeep mishra सीहोर वाले के प्रवचन पर विवाद छिड़ गया है। यूपी के ब्रज क्षेत्र में उनके खिलाफ प्रदर्शन हो रहे हैं। मथुरा को पुलिस को शिकायत भी की गई है। संत प्रेमानंद महाराज ने तो ये तक कह दिया कि पमजो प्रदीप मिश्रा नर्क में जाएंगे। उन्होंने कहा, चार श्लोक क्या पढ़ लिए, प्रवक्ता बन गए। इधर pandit pradeep mishra ने कहा कि राधा रानी प्रसंग पर उन्होंने जो भी कहा वो शास्त्रों के अनुसार ही कहा। उन्होंने जवाब दिया कि जिस जिस महाराज को प्रमाण चाहिए वो कुबेरेश्वर धाम आ जाएं। राधा रानी की आड़ में उन्हें बदनाम करने की कोशिश हो रही है। पंडित मिश्रा ने खंडवा के ओंकारेश्वर में कथा के दौरान ये कहा। pandit pradeep mishra के किस बयान पर विवाद छिड़ा? pandit pradeep mishra ने अपने एक प्रवचन में कहा था, राधा के पति का नाम अनय घोष, उनकी सास का नाम जटिला और ननद का नाम कुटिला था। राधा जी का विवाह छाता में हुआ था। राधा जी बरसाना की नहीं, रावल की रहने वाली थीं। बरसाना में तो राधा जी के पिता की कचहरी थी, जहां वह साल भर में एक बार आती थीं। प्रेमानंद जी महाराज ने pandit pradeep mishra को लेकर कहा, तुझे नरक से कोई नहीं बचा सकता। हमें गाली दो तो चलेगा, लेकिन तुम हमारे इष्ट, हमारे गुरु, हमारे धर्म के खिलाफ बोलेगे, उनका अपमान करोगे तो हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम स्वयं को न्यौछावर कर देंगे, तुम्हें बोलने लायक नहीं छोड़ेंगे। तुम्हें पता ही क्या है लाडली जी के बारे में, तुम जानते ही क्या हो। अगर तुम किसी संत के चरण रंज का पान करके बात करते तो तुम्हारे मुख से कभी ऐसी वाणी नहीं निकलती। जैसा वेद कहते हैं, राधा और श्री कृष्ण अलग नहीं हैं। तुझे तो शर्म आनी चाहिए। जिसके यश का गान करके जीता है, जिसका यश खाता है, जिसका यश गाकर तुझे नमस्कार और प्रणाम मिलता है, उसकी मर्यादा को तू नहीं जानता। श्री जी की अवहेलना की बात करता है। कहते हैं कि वे इस बरसाने में नहीं हैं, अभी सामना पड़ा नहीं संतों से। चार लोगों को घेर कर उनसे पैर पुजवाता है तो समझ लिया कि तू बड़ा भागवताचार्य है। रही बात श्री जी बरसाने की है या नहीं, तो तुमने कितने ग्रंथों का अध्ययन किया है? चार श्लोक पढ़ क्या लिए, भागवत प्रवक्ता बन गए। तुम नरक में जाओगे। वृंदावन की भूमि से गरज कर ये कह रहा हूं। अब सिलसिलेवार pandit pradeep mishra का दिया जवाब। ओंकारेश्वर की कथा में pandit pradeep mishra ने कहा, इसका प्रमाण हम पहले दे चुके हैं, लेकिन जिसकी दृष्टि में सीहोर वाला महाराज गलत है तो वो जिंदगी भर कितना भी प्रमाण दे, जैसे माता जानकी प्रमाण दे देकर आखिरी में जमीन में चली गई, पर उसकी किसी ने नहीं मानी। ऐसा चाहते हैं दुनिया के लोग कि तुम प्रमाण देते रहो, देते रहो। उन्होंने आगे कहा, क्या प्रमाण चाहिए?
मेरी मां ने सौगंध खाकर बैठाया था कि इस व्यास पीठ से वो शब्द बोलना जो हमारे शास्त्रों में है। ब्रह्म वैवर्त्य पुराण राधा रानी का संवाद बोला, राधा रहस्य में से राधा का संवाद बोला, घोड़िया संप्रदाय के काली पीठ से निकलने वाली पुस्तक राधा जी का संवाद लिखा है जो हमने बोला। और प्रसन्नता व्रत चौरासी कोस में अनय घोष का मंदिर है, वहां जाकर दर्शन करो जावट गांव में, उसका प्रसंग कहाँ। इसके बाद कितना प्रमाण चाहिए तुमको? बात है राधा रानी की, वो तो मेरी माँ है। माफी की बात करते हो, इस राधा रानी के चरणों में तो मेरी पूरी जिंदगी, खानदान और कुटुंब पड़ा है। पंडित मिश्रा बोले, कुछ लोग शिव पुराण का विरोध करना चाहते हैं। कथावाचक पंडित मिश्रा ने कहा, कुछ लोग शिव पुराण का विरोध करना चाहते हैं, इस व्यासपीठ का विरोध करना चाहते हैं, प्रदीप मिश्रा का विरोध करना चाहते हैं। वो लोग राधा रानी की आड़ में बदनाम करना चाहते हैं और ब्रजवासी इतना भोला है कि वो समझ नहीं पा रहा है। आप कहो, जिस दिन राधा रानी के चरणों में आकर दंडवत कर लूं, आप बोलो जितने दिन तक राधा रानी के चरणों में पड़ा रहूं, मेरी मां है वो, उससे मेरा बैर नहीं है। जो बोलूंगा प्रमाण से बोलूंगा, बिना प्रमाण के कुछ नहीं बोलूंगा। पंडित मिश्रा ने कहा, जो कुछ बोलूंगा प्रमाण से बोलूंगा, बिना प्रमाण के कुछ नहीं बोलूंगा। और जिस जिस महाराज को प्रमाण चाहिए, कुबेरेश्वर धाम खुला पड़ा है, आ आजो प्रमाण लेकर जाओ। मुझे वहां के विद्वानों ने कहा, हम यहां सभा रखेंगे, आप पधारे, उसमें अपनी बात रखना। हमारे यहां पत्र आया, हमने भी पत्र के माध्यम से उन्हें सूचना दी कि हम पहुंचेंगे, वहां पर बात करेंगे। इतने बड़े विद्वत संत हैं माननीय प्रेमानंद जी महाराज, उनके चरणों को दंडवत करता हूं। भारत की भूमि पर और ब्रज में इतने बड़े रसिक संत कोई और नहीं होगा। अगर वो एक फोन कर देते कि प्रदीप तुझे आना है, उनका ये दास दंडवत करता करता उनके चरणों में पहुंचता और उनसे बात करता। मैं उन्हें प्रणाम करता हूं जिनकी जिव्या पर इस बांवरे का नाम तो आया, कैसे भी आया, कल्याण तो हो गया। जिन्होंने मेरी आधी वीडियो चलाई उन्हें मेरी राधा रानी देख लेगी। मैं एक एक ब्रजवासी को नमन करता हूं। अगर मेरी वाणी से कोई चोट लगी हो तो मुझे क्षमा करिएगा। मैंने प्रमाण से कहा है और प्रमाण अपने पास रखूंगा। सत्य पर जिया हूं और सत्य पर जीऊंगा।